क्या आपको पता है कि जुगनू में लाइट कहाँ से आता है? आप लोग तो जुगनू के बारे में सुना ही होंगे या फिर देखे भी होंगे। दरअसल आजकल में सब जीव शहरों में कम ही दिखते हैं, गाँव में दिखता है। जुगनू तो एक ऐसा छोटा सा कीड़ा होता है जिसका बॉडी रात में अंधेरे में ग्लो करता है। जुगनू के अंदर लेटरल लाइट एक बल्ब की तरह लाइट किसी जीव में कैसे जग सकती है, कैसे पॉसिबल कैसे है ये? पहले इसको एक मिस्ट्री के तौर पर साइंटिस्ट देखते थे कि यह लाइट कैसे आती है, किस केमिकल के चलते इस पर रिसर्च की गई, तो इटली के साइंटिस्ट्स आखिर में इसका वजह पता कर ली है और वजह है जुगनू के अंदर लूसीफेरेल नाम का केमिकल का होना। दुनिया में एक ही नहीं बल्कि हजार से भी ज्यादा जीव मौजूद है जिनके बॉडी में लाइट होती है। कुछ बैक्टीरिया, कुछ मछलियां और कुछ केकड़े भी इनमें शामिल हैं। हालांकि जुगनू में लगातार लाइट नहीं जलती, बस कुछ सेकंड के लिए लाइट जलती फिर बंद हो जाती है। ऐसा लगता है कि उसके सांस से रिलेटेड है। ये एक्चुअल में हैवी कुछ सेकंड के लिए फिक्स्ड इंटरवल में चमकती है और बुझ जाती है। और ये चमकती इसीलिए है, एक्चुअली में जो एक पर्पस होता है वो है कम्युनिकेशन। कम्युनिकेशन यानी आपस में बात करने के लिए, कम्युनिकेट करने के लिए। ऐसे इंसान ऐसे साइन लैंग्वेज में कम्युनिकेट करते हैं ना, वैसे इनका कम्युनिकेशन होता है। जुगनू का नाइट में जब बत्ती जलता इनके अंदर तब आपस में एक्चुअली में एक बेसिक लेवल एसेंशियल कम्युनिकेशन होता है, साइंटिफिकली स्पीकिंग एक सोशल कम्युनिकेशन। तो मैं आपको बता दूं कि जुगनू के चमकने को साइंस का लैंग्वेज में बायोलेमिनेशन कहते हैं और ये दो केमिकल्स के कारण होता है, लूसीफेरेल और लूसी। फिर एक्चुअली में होता ये सिंपल सा है, जुगनू के अंदर लूसीफेरेल केमिकल होता है, ठीक है, सिंपल। और जब ये जुगनू सांस लेता है तब हवा का जो ऑक्सीजन होता है वो लूसी फिर इन केमिकल के साथ कंबाइन होता है और लूसी फेरेल और ऑक्सीजन को जो कंबाइन करता है उस केमिकल को कहते हैं लूसी फिर हैस। लूसी फिर एक एंजाइम है, वो प्रेजेंट होता है इस प्रोसेस में। एंड लूसीफेरेल ना हो तो लूसीफेरेल और ऑक्सीजन कंबाइन नहीं हो पाएगा। तो जब लूसीफेरेल लूसीफेरेल और ऑक्सीजन को कंबाइन करता है तब एनर्जी प्रोड्यूस होता है एंड लाइट के रूप में आपको दिखता है। एक्चुअली में जब मैं और डीप और साइंटिफिक में बताऊं तो जुगनू जब सांस लेता है तब ऑक्सीजन और लूसीफेरेल के साथ साथ कैल्शियम एड इनोसेंट ट्राइफॉस्फेट एटीपी और लूसीफेरेल और ऑक्सीजन ये चारों कंबाइन होता है, सब मिलकर लाइट। और एक फैक्ट है जुगनू के बारे में कि इनका कोई सांस लेने का ये नहीं होता है। लंग्स ये अपने बॉडी के नीचे वाले हिस्से से सांस लेते हैं जिसे ट्राइकॉयल कहते हैं। ऑक्सीजन इसी ट्राइबल्स के थ्रू अंदर आता है और ये सांस लेते हैं। और एक्चुअल में सिर्फ जो गोल्डन येलो कलर का जुगनू होता वो नहीं बल्कि नेचर मल्टीपल कलर का लाइट भी बनाया है, क्योंकि येलो, ग्रीन, रेड ऐसे कलर वाले लाइट के भी जुगनू होते हैं। और एक बहुत इंटरेस्टिंग फैक्ट है कि पुराने जमाने में जुगनू का इस्तेमाल लोग अपने घर को रोशन करने के लिए करते थे। वो छोटे छोटे छेद वाले मिट्टी या किसी धातु से बने बर्तन के अंदर बहुत सारे जुगनू को पकड़कर लाइट के रूप में इस्तेमाल करते थे।